हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम kamakshi gunwant है और आप देख रहे हैं kamakshi gunwant classes। मैं आपको पढ़ा रही हूँ CLASS 10 की TRIGONOMETRY। एक्सरसाइज है 8.2। पिछली वीडियो में मैंने पहला क्वेश्चन एक्सप्लेन कर दिया था, आज है सेकंड क्वेश्चन। क्वेश्चन है two tan thirty upon one plus tan square thirty. ये ऑप्शन वाले क्वेश्चन है। सबसे पहले हम, हम यहाँ पे ये टेबल बनाई है मैंने, टेन थर्टी है, टेन थर्टी की वैल्यू देखते हैं वन अपॉन रूट थ्री है। मैंने यहाँ पे वैल्यू पुट करके रखी हुई है, two into one upon root three upon one plus यहाँ पे टेन स्क्वायर थर्टी है, यानी कि one plus one upon root three का होल स्क्वायर। अब मैं इसको आगे सॉल्व करती हूँ तो ये हो जाएगा टू वन जा two, two upon root three upon one plus one का स्क्वायर वन होता है और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है। टू अपॉन रूट थ्री ये तो ऐसे ही रहेगा, इस वाले में एलसीएम आ जाएगा थ्री, यहाँ पे भी थ्री प्लस वन आ जाएगा। ये हो गया two upon root three upon four upon three. जब टू अपॉन रूट थ्री को हमने डिवाइड करना है फोर अपॉन थ्री से, तो इसको करने के लिए ये हो जाएगा two upon root three into three upon four हो जाएगा। टू से फोर कैंसिल हो गया टू बार, और ये थ्री है, थ्री को हम लिख सकते हैं root three into root three लिख सकते हैं। तो एक रूट थ्री से ये वाला रूट थ्री कैंसिल हो गया, तो हमारा बचा केवल रूट थ्री अपॉन टू बचा, रूट थ्री अपॉन टू। अब हमारे पास ऑप्शन है sine sixty, cos sixty, tan sixty और साइन थर्टी। तो हम देखते हैं कि यहाँ पे रूट थ्री अपॉन टू किसकी वैल्यू होती है। Root three upon two value होती है साइन सिक्सटी की, होती वैसे कॉस थर्टी की भी है, लेकिन यहाँ पे कॉस थर्टी हमारा ऑप्शन में नहीं है, तो इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा साइन सिक्सटी। उसके बाद हमारा सेकंड क्वेश्चन है one minus tan square forty five upon one plus tan square forty five. अब टेबल में देखते हैं tan forty five, tan forty five की वैल्यू वन होती है, तो वन माइनस वन का square upon one plus one का square is equal to one minus one का स्क्वायर वन ही होता है, वन प्लस वन का स्क्वायर वन होगा, तो one minus one zero upon one plus one two हो गया। तो इसका आंसर आएगा जीरो, क्योंकि जीरो को किसी भी नंबर से अगर हम डिवाइड करते हैं तो आंसर आता है जीरो आता है। अब हम यहाँ ये है डी वाला ऑप्शन है जीरो। उसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है sine two A is equal to two sine A is true when A. कहने का मतलब है कि sine two A two sine A के बराबर कब होगा, जब ए की वैल्यू इनमें से क्या होगी। अब जब मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करती हूँ, यहाँ पे सबसे पहले मैं जीरो पुट करती हूँ, तो sine two into zero sine zero बराबर टू साइन ज़ीरो। यहाँ पे देखते हैं हम साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो होती है तो zero is equal to two into sine zero की वैल्यू ज़ीरो तो zero is equal to zero. तो हमारा ये ऑप्शन सही हो गया, क्योंकि zero is equal to zero केवल ए बराबर ज़ीरो पुट करने में आ रहा है। उसके बाद अब मैं यहाँ पे थर्टी पुट करके देखती हूँ तो साइन टू ए यानी कि टू इंटू थर्टी सिक्सटी हो गया, sine sixty is equal to two sine thirty हो गया। अब मैं यहाँ पे देखती हूँ साइन सिक्सटी, साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री अपॉन टू और साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन टू। यहाँ पे मैं वैल्यू रखती हूँ तो रूट थ्री अपॉन टू और टू इंटू साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन अपॉन टू, जो कि हमारे बराबर नहीं आ रही है। उसके बाद मैं साइन फोर्टी फाइव अगर रखूँ, sine two into forty five is equal to two sine forty five, sine two into forty five हो जाएगा हमारा ninety degree is equal to two sine forty five. अब साइन नाइन्टी होता है हमारा, ये वन होता है, तो one is equal to two sine forty five की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट टू। अगर मैं इसको कैंसिल करूँ तो ये आ जाएगा root two, one is equal to root two आ रहा है जो कि बराबर नहीं है, और ऐसा ही साइन सिक्सटी में भी होगा, दोनों बराबर नहीं आएँगे। तो हमारा यहाँ पे केवल ज़ीरो रखने पर ही साइन टू ए बराबर टू साइन ए हो रहा है, तो इसलिए हमारा आंसर होगा ज़ीरो डिग्री। इसके बाद हमारा थर्ड फोर्थ क्वेश्चन है two tan thirty upon one minus tan square thirty. Tan thirty की वैल्यू होती है वन अपॉन रूट थ्री, मैंने यहाँ पे वैल्यू पुट करी हुई है, मैं इसको आगे सॉल्व करती हूँ। तो टू वन जा two, two upon root three upon one minus one का स्क्वायर वन होता है और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री होता है। Two upon root three upon LCM आ जाएगा थ्री, थ्री माइनस वन, तो two upon root three upon three minus one, two upon three. ये यहाँ इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये इसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा two upon root three into three upon two हो जाएगा। टू से टू कैंसिल, थ्री को मैं लिख सकती हूँ root three into root three लिख सकती हूँ, तो एक रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, बच गया केवल हमारा रूट थ्री बच गया। अब मैं देखती हूँ कि रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है। यहाँ पे टेन में देखते हैं तो टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, तो आंसर हो जाएगा हमारा टेन सिक्सटी हो जाएगा।
इसके बाद हमारा थर्ड क्वेश्चन है, if tan A plus B is equal to root three and tan A minus B is equal to one upon root three. Condition है A plus B zero degree से बड़ा होना चाहिए लेकिन लेस और इक्वल टू होना चाहिए नाइन्टी डिग्री के, और A is greater than B, A को बी से बड़ा होना है, फाइंड ए एंड बी। देखो यहाँ पे दिया है tan A plus B is equal to root three, तो मैं देखूँगी कि टेन में रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, तो टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, तो रूट थ्री को मैंने टेन सिक्सटी लिख लिया। सेम यहाँ पे tan A minus B is equal to one upon root three, तो tan A minus B is equal to tan में ही वन अपॉन रूट थ्री किसकी वैल्यू होती है, वन अपॉन रूट थ्री की वैल्यू, टेन थर्टी की value one upon root three होती है, तो मैंने वन अपॉन रूट थ्री को टेन थर्टी लिख लिया। टेन से टेन कैंसिल हो गया, यहाँ भी और यहाँ भी, तो A plus B is equal to हो गया सिक्सटी डिग्री, और ये हो गया A minus B is equal to thirty degree. अब मैं इन दोनों इक्वेशंस को ऐड कर दूंगी, ए प्लस ए हो जाएगा हमारा टू ए, ये प्लस का भी है और ये माइनस का भी है, तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ये दोनों भी ऐड हो जाएंगे, ये आ जाएगा नाइन्टी डिग्री, तो A is equal to ninety upon two हो जाएगा, ये कैंसिल हो गया तो आ गया फोर्टी फाइव डिग्री। अब ए की वैल्यू इन दोनों इक्वेशंस में से किसी में भी पुट कर सकते हैं, तो मैं पुट करती हूँ, फर्स्ट वाली में पुट करती हूँ, तो forty five degree plus B is equal to sixty, तो बी इज इक्वल टू हो जाएगा सिक्सटी माइनस फोर्टी फाइव। जब सिक्सटी में से फोर्टी फाइव को माइनस करेंगे तो आएगा, ये आ गया फिफ्टीन डिग्री। ऊपर कहा था कि A is greater than B, तो ए की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव और बी की वैल्यू आ गई फिफ्टीन आ गई, तो ये बात सही है, ए, ए बी से बड़ा है। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन है, state whether the following are true और false, justify your answer. First है sine A plus B is equal to sine A plus B, <clears throat> तो हमें चेक करना है कि ये इसके बराबर होता है या नहीं है। अगर मैंने लिखा sine A plus B is equal to sine A plus sine B लिखा मैंने, अगर मैं यहाँ पे ए को थर्टी पुट करती हूँ और बी को अगर मैं नाइन्टी पुट करती हूँ, तो ये दो वैल्यू रख के मैं यहाँ पे चेक करती हूँ कि ये इसके बराबर आया है या नहीं है। तो sine thirty plus sorry B की वैल्यू अगर मैं सिक्सटी रखती हूँ तो सिक्सटी इज इक्वल टू तो sine thirty plus sine sixty degree, तो साइन थर्टी प्लस सिक्सटी हो जाएगा हमारा साइन नाइन्टी डिग्री, और ये दोनों ऐसे ही रहेंगे sine thirty plus sine sixty degree. तो हम देखते हैं कि टेबल में साइन नाइन्टी की वैल्यू होती है वन और साइन थर्टी की वैल्यू होती है वन बाई टू प्लस और साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री अपॉन टू।
अगर हम इसको सॉल्व भी करते हैं तो two one plus root three आ रहा है, जो कभी भी वन के बराबर नहीं आएगा। तो ये स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाता है। First statement sine A plus B is equal to sine A plus sine B. उसके बाद सेकंड है the value of sine theta increases as theta increases. Sine theta की वैल्यू थीटा इंक्रीज होने के साथ बढ़ती जाती है। इसको चेक करते हैं। हम यहाँ पे देखते हैं साइन ज़ीरो की वैल्यू ज़ीरो है, उसके बाद sine thirty one by two है, साइन फोर्टी फाइव है वन अपॉन रूट टू, और यहाँ पे देखते हैं हम साइन नाइन्टी वन है। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जैसे जैसे थीटा की वैल्यू बढ़ती जा रही है वैसे भी इनकी वैल्यू बढ़ते जा रही है। यहाँ पे ज़ीरो थी और साइन नाइन्टी पे आके वन हो गई, तो ये स्टेटमेंट हमारा सही होता है। जैसे जैसे थीटा की वैल्यू बढ़ रही है वैसे वैसे साइन थीटा की वैल्यू इंक्रीज होती जा रही है। उसके बाद थर्ड है the value of cos theta increases as theta increases. Theta की वैल्यू बढ़ने के साथ साथ क्या कॉस थीटा की कॉस थीटा की वैल्यू भी बढ़ रही है। तो हम यहाँ पे चेक करते हैं कि कॉस ज़ीरो पे तो कॉस ज़ीरो पे वैल्यू है वन, लेकिन ये कॉस नाइन्टी हो जा रहा है हमारा ज़ीरो, तो जो कि गलत हो जा रहा है। वैल्यू बढ़नी चाहिए थी, यहाँ पे कॉस नाइन्टी पे ज़ीरो हो जा रहा है, तो ये स्टेटमेंट भी हमारा गलत हो जाता है। यहाँ पे थीटा की वैल्यू कम होते जा रही है। उसके बाद है sine theta is equal to cos theta for all values of theta. Sine theta और कॉस थीटा दोनों हम देखते हैं कि दोनों की वैल्यू सिर्फ साइन फोर्टी फाइव और कॉस फोर्टी फाइव पे ही बराबर होती है, बाकी सब में साइन ज़ीरो ज़ीरो है और कॉस ज़ीरो वन होता है। सिर्फ फोर्टी फाइव पे ही दोनों की वैल्यू बराबर होती है और जहाँ पर भी एंगल्स होते हैं वहाँ पे इसकी वैल्यू, दोनों की वैल्यू अलग-अलग होती है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारा गलत हो जाता है। उसके बाद है हमारा cot A is not defined for A is equal to zero degree. वैसे यहाँ पे कॉट ज़ीरो की वैल्यू तो नॉट डिफाइन है, तो स्टेटमेंट तो सही है। हम जानते हैं कि cot theta is equal to क्या होता है, cos theta upon sine theta होता है। थीटा है हमारा यहाँ पे ज़ीरो, तो cos zero upon sine zero. Cos zero की वैल्यू होती है वन और साइन ज़ीरो की वैल्यू होती है ज़ीरो। अगर हम वन को या किसी भी नंबर को अगर हम ज़ीरो से डिवाइड करते हैं तो उसका आंसर नॉट डिफाइन ही आता है, तो इसलिए हमारा ये स्टेटमेंट सही है, cot A is not defined for A is equal to zero degree. I hope आपको समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो मेरी वीडियोस को please follow, like and share कीजिए। Thank you.